हेलो दोस्तों, welcome back to this channel. आपके लिए लगातार हम रोज़ डेली नए नए क्वेश्चंस लाते हैं, जिससे कि आपको ज़्यादा से ज़्यादा नॉलेज मिल सके और ज़्यादा से ज़्यादा आप अपने दोस्तों के साथ शेयर कर सकें, क्योंकि जब भी आपका एग्ज़ाम होगा तो आपको इसमें जितनी भी वीडियोस हमने अब तक डाली हैं बहुत ज़्यादा हेल्प करने वाली हैं, क्योंकि कोई भी नया क्वेश्चन नहीं आता, सिर्फ क्वेश्चंस को थोड़ा मॉडिफाई करके वो आपके सामने रख देते हैं। तो आप आज की वीडियो भी बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है, इसके लिए आप ये वीडियो पूरी लास्ट तक ज़रूर देखें और इसमें बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को डिस्कस किया है हमने। शरीर में रक्त अल्पता की कमी से कौन सा रोग होता है? तो ऑप्शन देख लेते हैं, A TB, B cataract, C anaemia, D दमा। तो यहाँ पर हमारा ऑप्शन सी एनीमिया सही हो जाएगा। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, नींबू में कौन सा अम्ल पाया जाता है? तो ये भी काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है। ऑप्शन देख लेते हैं, ए साइट्रिक अम्ल, बी लैक्टिक अम्ल, सी एस्कॉर्बिक अम्ल, डी टार्ट्रिक अम्ल। तो हमारा सही आंसर हो जाएगा ए ऑप्शन, साइट्रिक अम्ल। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, Koshika की खोज किसने की थी? ऑप्शन ए लैमार्क ने, बी मेंडल ने, सी सेलन ने, डी जैकेरियस जैनसन ने। तो हमारा यहाँ पर डी ऑप्शन राइट हो जाएगा, जैकेरियस जैनसन ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, मानव में गुणसूत्रों की संख्या कितनी होती है? गुणसूत्रों मतलब क्रोमोसोम। तो ऑप्शन ए है छियालीस, बी है छप्पन, सी है छाछठ और डी है छिहत्तर। तो जो गुणसूत्रों की संख्या होती है हमारा ऑप्शन ए राइट हो जाएगा छियालीस। नेक्स्ट अपने दो क्वेश्चन देख लेते हैं जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो देख लेते हैं, पहला क्वेश्चन है, रक्त का थक्का जमने में कौन सा विटामिन उपयोगी है? तो ऑप्शन ए है विटामिन सी, बी है विटामिन ए, सी है विटामिन बी एंड डी है विटामिन के। तो हम सबको पता है कि जो रक्त का थक्का बनाता है वो है विटामिन के। तो हमारा डी ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानव शरीर में सबसे बड़ी ग्रंथि कौन सी होती है? तो आइए आप ऑप्शन देख लेते हैं। ऑप्शन ए है आमाशय, बी है यकृत, सी है फेफड़े और डी है किडनी। तो हमारा यहाँ पर ऑप्शन बी सही हो जाएगा, यकृत, जो कि सबसे बड़ी ग्रंथि होती है। आइए दोस्तों और भी एक इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन आज का देख लेते हैं। यह है, यदि किसी व्यक्ति का तापमान 30 डिग्री सेल्सियस है तो उसका तापमान फ़ारेनहाइट में कितना होगा? तो इसके लिए हमें फॉर्मूले का यूज़ करना पड़ेगा, यानी कि डिग्री सेल्सियस से फ़ारेनहाइट कन्वर्टर। तो हमें पता है कि फॉर्मूला होता है degree Celsius sorry degree Fahrenheit बराबर nine by five C plus thirty two, ठीक है, ये हमारा फॉर्मूला होता है। और यहाँ पर सी की जो वैल्यू है वो कितनी है, थर्टी है, तो यहाँ पे हम थर्टी रख देंगे, nine into thirty by five plus thirty two, और इसे सॉल्व करने पर जो हमारा आएगा वो हो जाएगा एट्टी सिक्स डिग्री फ़ारेनहाइट। तो ये हम चारों ऑप्शन में से देख लेते हैं, तो हमारा बी ऑप्शन सही है, तो हम इस पर टिक कर देंगे।
हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, वायु में नाइट्रोजन की मात्रा कितने प्रतिशत होती है? तो देख लेते हैं ऑप्शन। ऑप्शन ए है 78%, बी है 46%, सी है 4% एंड डी है 22%। तो हमारा राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए 78%। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानव रक्त का पीएच मान क्या होता है? तो ऑप्शन नंबर ए है थ्री, बी है सिक्स एंड सी है ट्वेल्व एंड डी है सेवन पॉइंट फाइव। तो हमें पता है कि जो मानव रक्त का पीएच होता है वो सेवन पॉइंट फोर होता है, लेकिन इसमें ऐसा ऑप्शन नहीं है तो हम अपना अप्रॉक्स वैल्यू सेवन पॉइंट फाइव लगा देंगे। यानी कि जो हमारा मानव रक्त होता है वो क्या होता है, क्षारीय होता है, क्योंकि इसका पीएच मान जो है वो सात से अधिक है। और नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, it is very important question. हमारा क्वेश्चन क्या है, किसी धावक को तुरंत ऊर्जा प्राप्त करने के लिए क्या लेना चाहिए? तो ऑप्शन ए है वसा, बी है प्रोटीन, सी है कार्बोहाइड्रेट एंड डी है विटामिन। ठीक है, तो हम देखते हैं कि कोई भी रनर होता है जब वो दौड़ता है तो हम उसे क्या करते हैं, हमेशा ऐसी चीज़ें देते हैं जैसे केला खिलाते हैं। तो केला क्या होता है, केला में कार्बोहाइड्रेट होता है जो कि उसे तुरंत ऊर्जा प्रदान करने के लिए बहुत ज़रूरी होता है। तो हमारा सी ऑप्शन कार्बोहाइड्रेट सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्कर्वी रोग निम्न में से किस विटामिन की कमी के कारण होता है? तो ऑप्शन है A vitamin K, B vitamin C, C vitamin B और डी ऑप्शन है विटामिन ए। तो हमें पता है कि स्कर्वी रोग विटामिन सी की कमी से होता है, तो हमारा ऑप्शन बी सही हो जाएगा। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, श्वसन क्रिया में ग्रहण की गई ऑक्सीजन रक्त में उपस्थित किस पदार्थ से संयोग करती है? मीन्स जब हम सांस लेते हैं तो जो ऑक्सीजन हमारे अंदर जाता है वो किस पदार्थ से संयोग करता है? तो ऑप्शन देख लेते हैं, ए कैल्शियम से, बी श्वेत रक्त कणिकाओं से यानी डब्ल्यू बी सी से, एंड सी हीमोग्लोबिन से, डी प्लेटलेट से। तो हमारा ऑप्शन सी सही हो जाएगा, हीमोग्लोबिन से। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, पागल कुत्ते के काटने से कौन सा रोग फैलता है? तो ये तो सभी को पता होगा, फिर भी देख लेते हैं। ऑप्शन ए हैजा, B beri beri, C haemophilia and D rabies. तो हमारा डी ऑप्शन सही हो जाएगा, रेबीज। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, मलेरिया किस मच्छर से फैलता है? तो ऑप्शन देख लेते हैं, पानी में रहने वाला मच्छर, बी एनोफिलीज मच्छर, सी नर मच्छर, डी बरसाती मच्छर। तो यहाँ पे हमारा सही ऑप्शन हो जाएगा एनोफिलीज मच्छर, जो कि सिर्फ मादा एनोफिलीज से फैलता है। और नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, निम्नलिखित में किसकी मात्रा बढ़ने से हृदय रोग का खतरा बढ़ जाता है? तो ऑप्शन ए है ग्लूकोज, बी है कोलेस्ट्रॉल, सी है हीमोग्लोबिन, डी है यूरिया। तो हमारा ऑप्शन बी सही हो जाएगा, कोलेस्ट्रॉल से हृदय रोग बढ़ने की संभावना क्या होती है, बढ़ जाती है। आइए और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन देख लेते हैं। हमारा क्वेश्चन है, लार मनुष्य के भोजन के किस तत्व के पाचन में सहायक होती है? तो ऑप्शन ए है प्रोटीन, बी है वसा, सी स्टार्च, डी रेशे। तो जो लार होता है वो मनुष्य के शरीर में स्टार्च को पचाने का काम करता है। तो हमारा ऑप्शन सी सही हो जाएगा। और नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानव शरीर में जल की मात्रा कितनी होती है? तो आइए ऑप्शन देखते हैं। ए है रक्त की पचास परसेंट, बी है शरीर के भार की पचहत्तर प्रतिशत और सी है शरीर के भार की पचास प्रतिशत और डी है रक्त की अस्सी प्रतिशत। तो ऑप्शन बी हमारा सही हो जाएगा, शरीर के भार की पचहत्तर परसेंट। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, घेंघा रोग किस ग्रंथि के बढ़ने के कारण होता है? तो आइए ऑप्शन देख लेते हैं। ए पीयूषिका, बी अधिवृक्क, सी अवटु, डी परावटु। तो ये अवटु ग्रंथि के कारण होती है, जिसे इंग्लिश में थायराइड ग्लैंड बोलते हैं, और परावटु ग्रंथि को इंग्लिश में हम बोलते हैं पैरोटिड ग्लैंड। दोस्तों ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आइए देख लेते हैं। होम्योपैथी के संस्थापक कौन थे? तो ऑप्शन ए है हनीमैन, बी है बर्लियर, सी है चार्ल्स डार्विन एंड डी है कैवेंडिश। तो हमारा ऑप्शन ए हनीमैन सही हो जाएगा। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, विटामिन क्या होते हैं? तो आइए ऑप्शन देख लेते हैं। अकार्बनिक यौगिक, ऑप्शन बी खनिज लवण, ऑप्शन सी कार्बनिक यौगिक, ऑप्शन डी प्रोटीन। तो विटामिन कार्बनिक यौगिक होते हैं, यानी हमारा ऑप्शन सी सही हो जाएगा। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। एक सामान्य व्यक्ति के शरीर में खून की कितनी मात्रा होती है? तो ऑप्शन ए है दो से तीन लीटर, ऑप्शन बी है तीन से चार लीटर, ऑप्शन सी है चार से पाँच लीटर और ऑप्शन डी है पाँच से छः लीटर। तो यहाँ पर हमारा ऑप्शन सी सही हो जाएगा, चार से पाँच लीटर। ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। एंजाइम किससे बने होते हैं? तो ऑप्शन ए है खनिज से, बी प्रोटीन से, ऑप्शन सी वसा से, डी कार्बोहाइड्रेट से। तो एंजाइम जो होते हैं वो प्रोटीन से मिलके बने होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, पेनिसिलिन की खोज किसने की थी? ऑप्शन ए डनलप ने, बी लुई पास्चर ने, सी एडवर्ड जेनर ने, D Alexander Fleming and Florey ने। तो हमारा ऑप्शन डी राइट हो जाएगा। तो दोस्तों आज का वीडियो आपको कैसा लगा ये हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं और हाँ, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करना ना भूलें। अपने दोस्तों के साथ भी इस वीडियो को शेयर करें जिससे ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को इससे प्रॉफिट हो सके। और हाँ, अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया उसे सब्सक्राइब करें और हम बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें, जिससे कि हमारी लेटेस्ट अपडेट जितनी भी आती हैं वीडियोज़ की वो आपके पास जल्दी से जल्दी पहुँच सकें। Thank you.